नमस्कार दोस्तों, बॉलीवुड में जाने के बाद लोग अय्याश होते हैं या अय्याश लोग ही बॉलीवुड में जाते हैं, ये एक शोध का विषय है। इस बॉलीवुड में शरीफ और सीधे लोगों को आप जो है उंगलियों पर गिन सकते हैं, यानी वो गिने चुने लोग हैं, और बाकी लोग जितने भी हैं वो अपने ही लेवल के बड़े अय्याश, नशेड़ी और गंजेड़ी हैं। आज मैं जिस पर्सनैलिटी की बात कर रहा हूँ ये एक डायरेक्टर है, फिल्म प्रोड्यूसर है और राइटर भी है। इसका नाम है अनुभव सिन्हा। अनुभव सिन्हा जो है ज़्यादातर तुम बिन, रा डॉट वन जो कि शाहरुख खान की मूवी थी, मुल्क, आर्टिकल 15 और थप्पड़ मूवी के लिए ज़्यादा जाना जाता है। अनुभव सिन्हा ने अपने 31 साल के कैरियर में सिर्फ 13 फिल्मों में एज ए डायरेक्टर, प्रोड्यूसर या राइटर वर्क किया है। इन 13 फिल्मों में भी जो है आधी से ज़्यादा फिल्में फ्लॉप हुई थी और बाकी की फिल्में हिट भी हुई तो वो भी बहुत ही लो बजट की मूवी थी। लेकिन बावजूद इसके अनुभव सिन्हा जो है बहुत ही लग्जरी लाइफ जीता है। इस वीडियो के माध्यम से हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि अनुभव सिन्हा इतनी ज़्यादा लग्जरी लाइफ कैसे जीता है। अनुभव सिन्हा का जन्म हुआ था 22 जून 1965 को इलाहाबाद, उत्तर प्रदेश में, जो कि आज की डेट में इलाहाबाद जो है प्रयागराज कहलाता है। पिता का नाम प्रेम गोविंद सिन्हा और माँ का नाम सुशीला सिन्हा। अनुभव की स्कूलिंग इलाहाबाद और वाराणसी दोनों शहरों से हुई है। ट्वेल्थ क्लास के बाद में अनुभव ने बीटेक की पढ़ाई की अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से। पढ़ाई खत्म करने के बाद अनुभव ने दिल्ली में जो है दो साल तक एज ए इंजीनियर जॉब की और दिसंबर 1990 को मुंबई चला गया। मुंबई जाकर अनुभव ने जो है पंकज पाराशर नाम के एक डायरेक्टर को असिस्ट किया और साल उन्नीस सौ चौरानवे तक पंकज पाराशर के साथ में ही रहा। साल उन्नीस सौ चौरानवे में अनुभव ने जो है जी टीवी के लिए एक टीवी सीरियल डायरेक्ट किया था, लेकिन यह टीवी सीरियल फ्लॉप हो गया। इसके बाद शिकस्त और सी हॉक्स नाम से दो और टीवी सीरियल्स को डायरेक्ट किया और यहीं से अनुभव को जो है पहली सफलता मिली। सी हॉक्स नाम से जो टीवी सीरियल आया था उस समय के सबसे चर्चित सीरियल्स में से एक था। इसके बाद अनुभव को दो साल तक जो है कोई और काम नहीं मिला। साल 2000 में अनुभव ने जो है एक म्यूजिक एल्बम को भी डायरेक्ट किया था, लेकिन इसके बाद वह जो है फिल्मों में ट्राई करने लगा था। साल 2001 में अनुभव को पहली फिल्म डायरेक्ट करने का मौका मिला। यह फिल्म थी तुम बिन। इसमें जो है लीड रोल में सारे नए कलाकार थे, जैसे प्रियांशु चटर्जी है, सांदली सिन्हा है, हिमांशु मलिक है और राकेश वशिष्ठ है। यह एक सुपरहिट मूवी थी, हालांकि लो बजट मूवी थी, लेकिन उस समय की यह सुपरहिट मूवी थी। इस मूवी से लगा था कि अनुभव सिन्हा जो है एक बड़ा डायरेक्टर बन जाएगा, लेकिन उसे जो फिल्में मिलती थी वो सभी लो बजट होती थी और सारी की सारी फ्लॉप जाती थी। अनुभव ने अपने पूरे कैरियर में सिर्फ तेरह फिल्में की है, चाहे वो राइटर हो या डायरेक्टर हो या प्रोड्यूसर हो, टोटल तेरह फिल्में की है, जिसमें इसने जो ग्यारह फिल्में हैं वो बिल्कुल लो बजट मूवी है और जो दो फिल्में हैं जो हाई बजट की मूवी है वो एक तो दस नाम से मूवी आई थी जो मल्टी स्टारर मूवी थी और दूसरी थी शाहरुख खान की रावण।
अनुभव ने साल 2005 में फ़िल्म 10 को जो है ना सिर्फ़ डायरेक्ट किया था, बल्कि उसे लिखा भी था और इस फ़िल्म के अलावा उसने और भी चार पाँच फ़िल्में लिखी हैं। दस जो है एक औसत मूवी थी। हिट फ़िल्मों की बात की जाए तो टोटल तेरह फ़िल्मों में सिर्फ़ तीन फ़िल्में ऐसी है जो इसकी सुपरहिट है। ये फ़िल्में हैं तुम बिन, जो इसकी पहली मूवी थी। इसकी दूसरी मूवी थी आपको पहले भी कहीं देखा है, जो कि प्रियांशु चटर्जी के साथ में थी, वो भी सुपरहिट थी। और 2019 में एक और मूवी आई थी आर्टिकल 15 आयुष्मान खुराना के साथ में। ये तीनों फ़िल्में सुपरहिट थी, बाकी इसकी जो बाकी दस फ़िल्में हैं वो फ्लॉप थी या एवरेज थी। इसके बावजूद जो है अनुभव एक रॉयल लाइफ जीता है और उसका कारण है कि अनुभव ना सिर्फ़ जो है ड्रग्स के धंधे से जुड़ा हुआ है, बल्कि उसकी पैडलिंग करने में भी इसका नाम आ चुका है। अनुभव फ़िल्मों में जो भी पैसा लगाता है, वो सारा का सारा ब्लैक मनी होता है, जो अलग अलग लोगों का पैसा होता है। उस ब्लैक मनी को जो है फ़िल्मों में लगा के ये उसे वाइट मनी में कन्वर्ट करने का काम करता है। अनुभव क्रिकेट में भी सट्टेबाजी के लिए एक जाना पहचाना नाम है और सट्टेबाजी के पैसों को फ़िल्मों में लगाकर ब्लैक मनी को वाइट मनी करता है। अनुभव सिन्हा की पर्सनल लाइफ की बात की जाए तो अनुभव का जो है शिल्पा शेट्टी के साथ में अफेयर रह चुका है। शिल्पा और अनुभव का अफेयर लगभग दो साल लंबा चला था। अनुभव सिन्हा वैसे तो एक फ्लॉप डायरेक्टर, फ्लॉप प्रोड्यूसर और फ्लॉप राइटर है, लेकिन इसका एटीट्यूड ऐसा होता है जैसे कितना बड़ा फ़िल्म मेकर हो। अभी कुछ दिन पहले इसने जो है एसएसआर पर एक ट्वीट किया था 28 मई को। इसने ट्वीट किया था SSR season two coming soon. ये एसएसआर की डेथ डेट से कुछ दिन पहले का ट्वीट है। इसने इस ट्वीट के ज़रिए एसएसआर के फैंस पर और खुद एसएसआर की मौत पर टॉन्ट मारा था कि अब जो है एसएसआर के फैंस फिर से एसएसआर के लिए आवाज़ उठाएँगे। तो इसने उसी चीज़ को जो है लिखा था SSR season two coming soon, जैसे ये कोई वेब सीरीज हो या कोई टीवी सीरियल हो। इसने इनडायरेक्ट वे में जो है एसएसआर की मौत और उसके इंसाफ मांगने वालों का मजाक बनाया था। इसी वजह से ये हमेशा अपने जो उल्टे सीधे ट्वीट्स करता है उनके लिए ट्रोल भी होता रहता है। लेकिन कहते हैं ना, बेशर्म आदमी की इज्जत तो होती नहीं है, तो उसे कुछ खोने का डर नहीं होता है। चाहे वो और भी ऐसे बहुत सारे लोग हैं या स्वरा भास्कर जैसी और भी एक्ट्रेस हैं, इन लोगों को अपनी बेइज्जती से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। इन लोगों को ट्वीट करने का पैसा मिलता है, उस ट्वीट को करते हैं और इनका काम खत्म हो जाता है। अनुभव सिन्हा ना तो एक सफल फिल्म मेकर है और ना ही एक अच्छा इंसान। जो इंसान मरे हुए इंसान का मजाक बनाए वो सिर्फ एक नशेड़ी और गंजेड़ी हो सकता है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं।